हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी को, आप सबका अपना परिवार प्रतिज्ञा परिवार पर। पिछले क्लास में हम प्लांट ऑफ मार्फोलॉजी स्टार्ट किए थे, जिसमें मैं एक क्लास आपको पढ़ा दिया था, उसका नाम था जड़। तो कल पूरे एग्जाम्पल के साथ मैंने आपको जड़ पढ़ाया था और आज जो हम लोग पढ़ाने वाले हैं तना के बारे में, मतलब कि सारी टॉपिक जो है वो किसमें आएगा, तो सारी टॉपिक जो आपका Plant Marphology, जिसको हिंदी में पादप आकृति कहा जाता है, पादप आकृति मतलब कि Plant Marphology, plant लिखाइए। अब यहाँ पे बड़ा ध्यान से बात को समझिएगा, हमें इसके बारे में पढ़ना। दोस्तों मैंने कल बताया था कि देखो ये होते हैं, इसके ऊपर आपका प्रांकुर होते हैं, नीचे आपका मूलांकुर होते हैं। अब रियल बात जो आपकी ए रही और पढ़ने वाले हैं आज जो आपके तना के बारे में, तो समझेंगे कहाँ कहाँ से तना होते हैं। ये हम ब्लैक प्लास्टिक लगा दिए हैं क्योंकि पिछले क्लास में हम जड़ आपको समझा दिए थे, पिछला वीडियो नहीं देखे हुए तो जरूर देखिएगा। अब सर समझना है इसमें तना क्या क्या है। अब देखिए भारी सरी सभी बातों को हम ध्यान से समझाएंगे। दोस्तों ये आपका पेड़ हुआ और पेड़ से यहाँ से दिख रहा है सर, पेड़ के यहाँ से निकल गया है, ये आपका क्या हुआ, तना हुआ आपका, ये आपका तना हुआ और ये सब आपकी पत्तियां हैं। उसी प्रकार से कुछ इसमें भी ऐसे हुई हैं और इस पेड़ लाने के कारण बहुत बढ़िया है। और ये क्या हुआ कि यहाँ से एक तना ऐसे निकल गया, आप देख पा रहे होंगे, देख पा रहे हैं ना, एक तना ऐसे निकल गया, ये भी आपको क्या तना, इस तना में से भी एक तना ऐसे भी निकल गया, ये भी तना है, यहाँ से भी एक ऐसे निकल गया, ये भी तना है, यहाँ से निकल गया, फिर लगातार तना लगातार तना, मतलब तना तना ही तना तना ही। कहने का मतलब ये पौधा जो लाए हैं वो तना तना ही लाए हैं। अब ये देखो ये भी वही हाल, ये निकल गया, फिर यहाँ से ये निकल गया, फिर यहाँ से ये निकल छोटा ला, फिर यहाँ से ये निकल गया, मतलब कि जब तक पत्तियां ना आ जाए तब तक दोस्तों ये क्या होगा, तना ही होगा। अब चीज़ों को बड़ा ध्यान से साथियों समझने की प्रयास करते हैं। तो हमारा ये क्या हुआ, तना। अब कुछ बात सीखने से पहले आप समझाते हैं। अब जो आपकी तना की बात किया जाए, पूरे एकदम देहाती प्रैक्टिकल से हमारे स्टूडियो के आसपास सारी चीज़ का व्यवस्था हो जाता है, इसलिए मैं सारी चीज़ आपके सामने उपलब्ध करा देता हूँ। अब सुनो ध्यान से, करना क्या है कि ये तो तना समझ में आ गया सर। अब जो है तना का विकास से कहाँ से होता है, तो प्रांकुर से। अब प्रांकुर क्या होता है, बड़ा ध्यान समझना। हमने बताया था, देखो जी गांठ है, अभी बताया था, जो मान लो कि काला प्लास्टिक बना हुआ ना, वो आपका क्या है, गांठ है। ये जो काला प्लास्टिक है वो आपका क्या है दोस्तों, गांठ है। और इसके ऊपर जो ए वाला हिस्सा निकला है, ए वाला हिस्सा निकल रहा है ऊपर की ओर, उसी को हम कहते हैं प्रांकुर। क्या, प्रांकुर। और जो जड़ की ओर आते हैं उसे मूलांकुर कहते हैं, कल पढ़ाए थे। तो यही हिस्सा आपका क्या है, प्रांकुर है। अब दो बात ध्यान से समझने की कोशिश करेगा, एक का नाम है जियोट्रॉप और एक का नाम है फोटोट्रॉप। जियोट्रॉप का मतलब नीचे की ओर जाना और फोटोट्रॉप का मतलब ऊपर की ओर जाना। तो आप एक बात बताइए कि तना नीचे जाता है, तना नीचे जाता है, तो याद रखना दोस्तों तना नीचे नहीं जाता है, इसलिए इनमें जियोट्रॉप क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो क्या फोटोट्रॉप मतलब ऊपर जाना, जियोट्रॉप मतलब नीचे आना और फोटोट्रॉप मतलब कि ऊपर जाना। तो क्या पत्तियां ऊपर जाता है, क्या तना ऊपर जाता है, तो बिल्कुल तना ऊपर जाता है।
कल हम पढ़ाए थे जड़ में कि जियोट्रॉप फोटोट्रॉप, तो जड़ नीचे की ओर जाता था, इसीलिए उसमें जियोट्रॉप पॉजिटिव हुआ था और फोटोट्रॉप निगेटिव हुआ था। कहने का मतलब जियोट्रॉप मतलब नीचे और फोटोट्रॉप मतलब ऊपर। तो हमको समझाना यह है कि क्या तना ऊपर जाता है तो फोटोट्रॉप या सजाता है, क्या तना तना नीचे जाता है, नहीं जाता था नीचे, यानी कि जियोट्रॉप निगेटिव होते हैं और फोटोट्रॉप पॉजिटिव होते हैं। अब एक बात समझ में आता है, इसकी एक विशेषता भी है कि अगर पौधों को क्या छी क्या खत्म करने से पौधों का सबसे ज़्यादा नुकसान होते हैं, तो याद रखना दोस्तों इनकी विशेषता तना के छिलने से पौधों का सर्वाधिक नुकसान होते हैं। अब इसका एकदम प्रूफ के साथ बताने वाला हूं। अब समझो, जैसे कि यहाँ पे क्या हो रहा था, बड़ा ध्यान समझना, यहाँ पे क्या होता है, इसको फटल जा रहा था। देखिए अब जैसे ही दोनों आपस में पूरा फट जाएगा तो क्या पौधा रहेगा? बोलो पौधा रहेगा? तो जी जी सर बिल्कुल पौधा नहीं रहेगा अगर ये फट जाएगा तो। इसीलिए अगर पौधा को ज़्यादा क्षति कहाँ पहुँचता है तो याद रखना पौधा को सबसे ज़्यादा क्षति आपका तना को छील देने से, इसलिए यहाँ पे फट गया तो आपका छिला गया। इतनी बात समझ में आया दोस्तों? इतनी बात बोलो समझ में आया? तो ये सारी चीज़ आपको समझ में आ गया। अब दो तीन पॉइंट और समझना है। अब यहाँ क्या होते हैं कि तना में गांठ पाया जाता है, इसको इंटरनोड या सिर्फ नोड कहते हैं। अभी गांठ क्या होता है, इंटरनोड क्या होता है, वो भी सबूत के साथ देखिए दोस्तों। अब एक बात बताइएगा, जैसे कि यहाँ पे ये पेड़ है और जो यहाँ पेड़ है और यहाँ पे ये आपका निकला हुआ है, तो क्या आपको यहाँ नहीं लग रहा है गांठ जैसा बना हुआ है? तो इसी को हम गांठ कहते हैं। जहां से तना निकलता है उसे हम क्या कहते हैं, गांठ। देखो ये गांठ फट चुका है, यहाँ भी गांठ है, यहाँ भी गांठ है, यहाँ भी गांठ है। और एक और बात ध्यान रखना कि जो गांठ होते हैं पौधे के, कभी हमेशा देखे होंगे कि ऐसे इनके सीधे ऐसे निकलेंगे, मतलब इस टाइप के। कभी देखे हैं कि सीधा निकलता है, ऐसे निकलता है? नहीं निकलता है। तो गांठ जो होते हैं, चित्र में समझाए हैं, गांठ जो होते हैं वो हमेशा इस प्रकार से निकले, इसी को हम गांठ कहते हैं। यहाँ भी गांठ, यहाँ भी गांठ, यहाँ भी गांठ, जिसको नोड या इंटर नोड कहा जाता है। उसी प्रकार इसमें समझिएगा, यहाँ भी गांठ, यहाँ भी गांठ, यहाँ भी गांठ, यहाँ भी गांठ, हमेशा देखिए सीधे निकलेगा, कभी भी इसका इसका पैरेलल ऐसे नहीं निकलेगा, मतलब कि तिरछे हुए निकलेगा। देख रहे हैं तिरछे निकल रहा है, तिरछे निकल रहा है, यहाँ भी गांठ, यहाँ भी गांठ, यहाँ भी गांठ। इसको क्या बोलते हैं, नोट या इंटर नोड कहते हैं। क्या बोलेंगे, नोट या इंटर नोड। इतनी बात समझ में एक बार फिर से रिकॉल करते हैं। गांठ किसको कहते हैं सर? देखो भाई ये गांठ आपका हो गया, ये देखो भाई गांठ हो गया, फिर देखो भाई इसमें गांठ हो गया, इसमें गांठ हो गया। और ये गांठ हमेशा चाहता है कि इसके पैरेलल जाए, तिरछे होके, इसलिए आप देखेंगे ऐसे हो गया, ऐसे कभी नहीं देखेंगे सीधे होगा, नहीं होगा ये सीधे, फिर वापस यहाँ चल जाएगा। इसको क्या कहते हैं, गांठ या इसको इंटर नोड कहते हैं। इतनी बात समझ में आ गया। परांकुर समझ में आया आपका क्या, परांकुर ये वाला भाग जड़ के ऊपरी हिस्सा, मतलब मेन जो ये आपका है इसके ऊपर वाला हिस्सा को परांकुर कहते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, परांकुर हो गया, तना टाइप परांकुर हो गया। रखो इसको। अब इतनी बात तो समझ में आ गया कि परांकुर होता क्या है। अब चीजों को बड़ा ध्यान समझना दोस्तों, थोड़ी सी यहाँ गंदगी फैल गई है ये आपको समझाने के चक्कर में। इतनी बात समझ में आ गया।
अब सो तो ये आपका ये आपका नीचे वाला जड़ में हम लोग मूलांकुर पढ़े थे और यहाँ पे हम लोग प्रांकुर पढ़े, इसके ठीक ऊपर प्रांकुर, ठीक नीचे आपका मूलांकुर। अब ध्यान से समझिएगा तना का प्रकार, तो तना जनरली तीन प्रकार के होते हैं। कितने? तीन प्रकार के होते हैं तना। सबसे पहला का नाम है वायवीय तना। क्या? वायवीय तना, इसको एरियल stem कहते हैं। अब ये वायवीय मतलब हवा में रहता है, वायवीय मतलब हवा में रहता है। वैसी तना जो कहाँ रहेगा, हवा में रहेगा, उसे हम वायवीय तना कहते हैं। वापस ले उसको, उसे क्या बोलेंगे, वायवीय तना। कहाँ रहेगा, हवा में। हवा में जैसे कि आम के पेड़ देखेंगे तो आम के पेड़ का तना कहाँ होगा, हवा में। देखिए ये पौधा भी है, ये पौधा भी है, तो इसका सब तना हवा में है कि ऊपर है कि नहीं, मतलब हवा मतलब कि उड़ नहीं रहा है ऊपरे, मतलब वायुमंडल में। तो ये आपका किसका उदाहरण बनेगा, सब के सब ऊपर में है, तो ये सब के सब किसका बनेगा, वायवीय का। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं कि वायवीय, वायवीय के अंतर्गत कौन कौन आते हैं, तो वायवीय तना में एरियल stem में आम आते हैं, नीम, नीम जानते हैं ना, आम को तो पता होगा जो अभी आप चल रहा होगा बाजार में खूब मिल रहा होगा, तोरा का भाव बाब आम के हो, आम वाली सुनवे कि हम पूरा के पूरा कहानी चल रहा है अभी, आम वाली, आम ले लो, पक्कल आम, कच्चे आम, है ना, अंतरा सिंह, ये सब के वीडियो खूब वायरल चल रहा है अभी। तो आम तो समझ गए होंगे, देखें बड़ा बड़ा होते हैं, पूरा उसकी तना फैल जाते हैं। उसी प्रकार से दोस्तों नीम, नीम समझते हैं ना, नीम, नीम, नीम नहीं जानते, नीम, नीम का दतमन होता है, क्या होता है, दतमन होता है। दोस्तों हुआ क्या, हुआ क्या, हमारे देश में नीम का वैल्यू नहीं है, लेकिन विदेशों में नीम काफ़ी महंगा बिकता है। अब सुनो ध्यान से, अब आया बाद में नीम, पहले हम लोग गांव में क्या करते थे, नीम के दतमन होते थे। तो भाई कुछ लोग गांव के अगल बगल में बड़े बड़े लोग रहते थे, वो लाया कोलगेट। तो हम लोग को भी लग रहा है जी तरफ रहा कि शायद मेरे पास भी होता कोलगेट, कोलगेट। अब कोलगेट से मुंह धोना शुरू किए। उसके बाद कोलगेट आया, ए हीरोइन एम आई और देखिए दांतों का मसूड़ा का मजबूत करे, आई देखिए। उसके बाद फिर बाबा रामदेव आए और कहा शुद्ध देसी नीम का बना हुआ। अरे भाई साहब साफ सुथरा बोल दो ना कि नीम के दतमन से बरस करो, नीम का बना हुआ, ये का बना हुआ, नीम बोलो, हमने गांव में नीम की कमी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो ये आपका नीम, ये आपका क्या हो गया, वायवीय। बरगद, बरगद समझते हैं, पूरा फैला हुआ रहता है बरगद। बरगद जिसको हाल ही में वर का पूजा हुआ, वर पूजा मतलब अपना पति का लोग पूजा करते हैं, उसको बर के वृक्ष के नीचे कहते हैं और कहते हैं भाई, अ, पता नहीं क्या बोलते हैं, हमको नहीं पता। और जामुन समझते हैं, जामुन खाने वाला काले काले। तो वायवीय में जो हवा में होते हैं आम, नीम, बरगद, जामुन, इसको हम लोग क्या कहते हैं, वायवीय तना कहते हैं। उसके बाद है अर्धवायवीय। अर्धवायवीय कहने का सिंपल मतलब ये हुआ अर्धवायवीय। अब दोस्तों अर्धवायवीय कैसे समझते हैं, अर्धवायवीय कहने मतलब आधा घुसल रहेगा और आधा, आधा उफल रहेगा, मतलब कि आधा जड़ क्या होगा, घुसा हुआ रहेगा। घास, घास जानते हैं ना, घास, जैसे कि मैं आप सामने घास लाने की कोशिश किया हूँ, ये अपना घास है, इसको मैं पूरा कबाड़ लिया हूँ। और देखो ये घास क्या होता है ना, ये घास ऐसे आपको सामने दिख रहा होगा, और ये घास जो दिख रहा होगा दोस्तों, ऐसे ऐसे जो घास दिख रहा होगा, इसके साथ साथ में यहाँ जड़ होगा, ये जड़, ये जड़, ये सब ऐसे करके घास जो है ऐसे खेत में लगा हुआ रहता है। और जो ये वाला हिस्सा है ना, जहाँ पे मेरा मुंह जा रहा है, ऐसे समझाओ, ये वाला हिस्सा यही बढ़ता है, यही बढ़ता है, यही बढ़ता है। तो ये आधा इसका तना जड़ में घुसल रहेगा, ये सब सब जड़ में रहेगा, जमीन में घुसल रहेगा और आधा बाहरे रहेगा, आधा जमीन में और आधा बाहरे रहेगा। उसे हम क्या बोलेंगे? अर्ध वायवीय, सेमी एरियल, अर्ध वायवीय सेमी एरियल। अब क्या होते हैं कि घास गढ़ने वाले घास गढ़ने जाते हैं तो हसुआ, हसुआ समझते हैं ना, हसुआ ले जाते हैं तो हसुआ से आराम से इसको काट लिए, मान लीजिए हम घा-, घास गढ़नी है, काट लिए, काट लिए इसे और काट के बोझा बांध के लेकर चल गए। लेकिन कुछ ऐसा खतरनाक घास गढ़नी होते हैं, वो जड़ के एकदम कूदरी लाते हैं, खुरपी चुक एकदम खुरुप खुरुप के एकदम क-, जड़िए से कबाड़ लेते हैं, हुमच हुमच कबाड़ लेते हैं। अब जब इसको जड़ मान ले कि हम इसको जड़ के साथ कबाड़ लिए तो क्या वहां ये बढ़ेगा? नहीं बढ़ेगा। मतलब अगर इसको हम काटेंगे ना तो कुछ देरी के बाद, कुछ दिन के बाद यह फिर से फुदक जाएगा। फुदक जाएगा मतलब दोबारा जन्म हो जाएगा, मतलब इसका रिप्रोडक्शन पुनः हो जाएगा। सेम उसी प्रकार से जलमुखी है। क्या? जलमुखी। जलमुखी किसे कहते हैं सर? यहाँ पे उसका लाना संभव नहीं था। अब यहाँ पे क्या हो गया? जलमुखी। जलमुखी, जलमुखी देखते हैं आपके क्या घास। अब यहाँ पे क्या है दोस्तों? जलमुखी। अब जलमुखी क्या हुआ, बड़ा ध्यान सुनेगा। जलमुखी उसे कहते हैं जो पानी के ऊपर, पानी के ऊपर हरा हरा टाइप के भरा हुआ रहता है, उसे जलमुखी कहते हैं। उसको देखते हैं कि बाहर से नहीं, उसको लोग निकालने उकालने की कोशिश भी करेगा। तो ये जलकुंभी, सॉरी माफ करिएगा, जलमुखी बोलते जलकुंभी है ये। अभी जलकुंभी क्या होता है दोस्तों? अब यहाँ पे जलकुंभी क्या होता है? जलकुंभी उसको कहेंगे जो पानी के ऊपर, पानी के ऊपर मतलब कि जहां पानी जमा हो रहता है उसके ऊपर में हरा हरा टाइप पूरा भरा रहेगा, उसको हम लोग जलकुंभी कहते हैं। इसको मछुआरा लोग उसको निकालता है, क्यों? क्योंकि जो समुंदर में या कहीं भी जहां पानी का जमाव है वहां अगर मछली है तो मछली को अंदर सांस देने नहीं जाता है, मतलब सांस हवा वहां तक नहीं पहुंचते हैं, तो उसको जलकुंभी। तो याद रखना घास जलकुंभी अर्धवायवीय है। घास और जलकुंभी कैसा है? अर्धवायवीय है। अगला समझिएगा, अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड Stem मतलब भूमिगत तना। क्या? भूमिगत तना। अब एक बड़ा ध्यान समझना, भूमिगत तना हमने कल पढ़ाया था जड़ के बारे में। क्या पढ़ाया था? जड़ के बारे में। और हमने पढ़ाया था देखो जी जड़ किसको कहते हैं और तना किसको कहते हैं। लोग क्या दिमाग में लगाता है, मैनिया घुस गया कि अगर बोला जड़ तो जो खेत के अंदर होता है उसको जड़ कहते हैं और जो खेत के बाहर होता है उसको तना कहते हैं। जी बिल्कुल नहीं, ये सब गलत बात है। जो खेत के अंदर रहे लेकिन कोना बनाते हुए सीधे चला जाए अंदर जमीन में, उसको कहेंगे जड़। जैसे कि आपका मुरली, जिसको हम लोग मुरई बोलते हैं, मुरई है ना, मुरई क्या होता है कि कोना बनाते हुए घपाक से चला जाता नीचे, उसको हुमच के अलुआ खतस कबाड़ेगा ना तो हुमच के बाहर आएगा। मतलब कि जो घपाक सेवन नीचे जाएगा वह जड़ में आएगा, और जो घपाक सेवन नीचे नहीं जाएगा वो आपका कहाँ आएगा? तना में। तो उसी, उसी में हम लोग पढ़ेंगे भूमिगत तना। और भूमिगत तना होता है तीन प्रकार के, कितने? तीन प्रकार के, आलू, आ, इसको सॉरी कंद, परकंद और सलकंद, कंद परकंद सलकंद, कंद परकंद और सलकंद। आपको दोस्तों याद रखना, जैसे कि सुने होंगे इतिहास में कि पहले के लोग जंगलों में कल कल कंद खा के जी रहते थे, मतलब कि कल कंद में क्या क्या आएगा, तो आलू आएगा और ओल आएगा, कंदा नहीं आएगा, आलू और ओल, वो कंदा भी होता है, आलू आएगा और ओल आएगा, किसमें, तो आपका कंद में। हाँ कंदा भी ला सकते हैं लेकिन वो एग्जाम में नहीं आएगा। आलू ओल और कंदा, कंदा आप लोग को थोड़ा आउट लग रहा है, पता नहीं उसको इंग्लिश में क्या नाम है। तो आलू और ओल आएगा, और आलू और ओल क्योंकि इसको खाने में ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। आलू, ये आपका आलू हो गया है ना, ये आलू है आपका, तो आलू किसमें आएगा, कंद में, किसमें आएगा, कंद। और इसके साथ एक ओल होता है, गजब थोड़ा बड़ा बड़ा होता है। अब यहाँ पे आलू ओल कंद में आएगा। एक होता है परकंद जो गाठा बनाता है, गाठा मतलब समझ रहे गांठ, जिसको नोड कहते हैं। जैसे कि अदरक की बात आती है, हल्दी आपके घर में होगा, देख रहे हो ना ये अदरक है, और अदरक है देखो यहाँ पे गांठ बना दिया, यहाँ पे हुमच की गांठ बनेले है, यहाँ पे हुमच की गांठ बनेले है, मतलब कि पूरा गांठ बना रहा है गांठ, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, परकंद, आल, अदरक, हल्दी। और एक होता है सलकंद, सलकंद में जिसमें जल की मात्रा ज्यादा होते हैं, तो एक होता है भैया, एक होता है देखो प्याज है और एक लस, छोटा सा लहसुन है, एक छोटा छोटा प्याज और छोटा छोटा लहसुन, इसको अगर छीलेंगे तो इसमें आंख में पड़ जाता है, और छीलेंगे तो इसमें थोड़ा सा पानी इसमें ज़्यादा होते हैं, इसको बेसिस से हुमच हुमच करें तो इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होता है, इसको हम कहते हैं सलकन। और वैसे भी याद रखना कि इसका प्रयोग सलाद में खूब किया जाता है। आलू पे आलू लहसुन एक सॉरी सॉरी प्याज और लहसुन एक साथ, हमेशा प्याज और लहसुन एक साथ। मीट बनाना है तो लहसुन प्याज ले ली है तभी बनता है। और आपको पढ़ाए थे इसमें हाइपोथैलेमस ज़्यादा होता है, मत खाइएगा। तो याद रखना है क्या, आलू और लहसुन प्याज सलकंद और अदरक हल्दी परकंद और आलू ओल कंद। अब इसको हम लोग कहते हैं भूमिगत तना। दोस्तों अब एक बात करते हैं, कौन तना की बात हो रहा है, भूमिगत तना। सुनने वाली बात यह है कि क्या इसमें जड़ है? है, है सर है, लेकिन क्या ये कोना बनाते हुए सीधे जमीन में हचाक से बन जाएगा? नहीं जाएगा। अब जमीन में हचाक से बन नहीं गया तो ये तना हुआ। और जो हचाक से बन मुरई गजरा शकरकंद ये सब हचाक से बन चला तो उसको क्या बोलेंगे, जड़। तो अगर पूछेगा निम्नलिखित में कौन तना है और कौन जड़ है, तो ये मत दिमाग में लगाना कि तना है जड़ है, जो जमीनवा के भीतर रहेगा वो जड़े न होगा, नहीं, जो जमीन के भीतर रहेगा और हपाक से वो नीचे जाएगा, लंबा जाएगा, लंबवत ऐसे करके लंबा जाएगा, उसको हम कहेंगे वो चीज जड़। और जो हेनिये लुड़ियाल रहेगा ओकरा का बोलेंगे तना। जैसे देखिए ये हेनिये उड़ियाल है तो भाई प्याज को चीज है तो प्याज तना है। देखो भाई ये घपाक से जा रहा है ना, जा रहा है, हेनिये लुड़ियाल है तो ये क्या हो गया, भूमिगत तना हो गया। देख भाई ये अलुआ, अलुआ घपाक से जा रहा है, हेनिये लुड़िया रहा है, ये क्या हो गया, तना हो गया। देख भाई ये अदरकिया, अदरक की घपाक से जा रहा नहीं जा रहा, हल्दिया, तो ये सब क्या हो जाएगा आपका तना हो जाएगा। तो समझ में आ गया कौन होता है तना और कौन होता है जड़। तो जड़ हपाक से नीचे जाएगा, लंबवत रहेगा, उसको बोलेंगे जड़, बाकी सबका तना। बात समझ में आई? तो भूमिगत तना कितने प्रकार के? तीन प्रकार के, कंद, परकंद, सलकंद। कंद, परकंद, सलकंद। कंद किसका? जिस जो खाने में ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, आलू, ओल। परकंद जो गाढ़ा गाढ़ा ज्यादा बनाता है, अदरक, हल्दी। सलकंद जो जिसमें जल की मात्रा ज्यादा होती है, जो मुर्गा उर्गा में खूब चलता है, लहसुन और प्याज। दोस्तों ये हमारा टॉपिक खत्म हो गया। कौन सा टॉपिक? तो टॉपिक कंप्लीट हो गया तना वाले। नेक्स्ट में हम पत्तियां पढ़ेंगे, लीफ पढ़ेंगे। वीडियो कैसा लगा होगा कमेंट कर जरूर बताएगा, और अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना। भाई साहब आज हम आप लोग को ऐसे पढ़ा रहे हैं भैया, जल्दी से मुझे सपोर्ट करो कि मैं भी डिजिटल बोर्ड लाऊं और चित्र बताऊं। इसको लाने की कोई आवश्यकता नहीं, घास लाओ ये लाओ। तो चलते विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।